रवा लोगन के हमार प्रणाम काहालबा हमारा करा काड़ के भाई भेहन लोग दिगारा 24 के चुनाव के 6 चराण आज पूरे हो जाएंगे और चारज उनको क्या होगा चारज उनको क्या होगा पिर एक बार पिर एक बार और इसलिए मैं इस जुनाव में हिंदुस्तान के हर कौने में गया हूँ सालों से राजनीती में काम किया संगठन में काम किया और मैंने देखा है कि बिहार के लोगों में राजनीती का आकलन करने का जो सामर्द है वो अद्वूत है और बिहार के लोग इन चीजों में इतने पक्के होते हैं कि बिहार के लोग इतने पक्के हिसाब किताब के लोग होते हैं कि वे कभी भी वो भोड़ दाने से पहले 50 बार सोते हैं कि मेरा वोड बेकार तो नहीं जायेगा ना ये समझ बहुत कम लोगों को होती है जो बिहार को है और इतने लिए बिहार के लोग जब वोड़ करने जाते हैं तो पहले पक्का देखते हैं वोड तो डालूंगा लेकिन मेरा वोड बेकार नहीं जाना चाहिए वो सोचता है जिसकी सरकार बनना पक्का है वोड तो उसी को डालूंगा है गनी बिहार का ऐसा बिहार निर्णाख होता है और इसलिए मुझे पक्का भरोसा है कि बिहार के लोग इस बार बोट डाल करके प्रधान मंत्री भी पक्का कर लेंगे साथियों चार जुन की शाम होते होते बिहार में एक और काम होगा बताओं क्या होगा यह अखमार बादे लिखेंगे कि मोधी पविश्वानी कर रहा है मैं पविश्वानी ने कर रहा हूं लेकि मैं आपको बताता हूं चार जुन शाम होते होते आर्जेडी वाले कहेंगे कि कॉंग्रेस ने लुटिया डुबो दी एक दूसरे के कपड़े फारना शुरू करेंगे चार जुन को दूसरा क्या होगा वो भी बता जेता हूं ये कॉंग्रेस का शाही परिवार क्या करेगा कॉंग्रेस का शाही परिवार पराजय का ठिकरा खड़गे जी के सर पर फोर करके वो विद्येस में छुटिया मनाने चला जाएगा और बेचारे खड़गे जी कारिकरताओं का गुस्सा सहते सहते ठक जाएगे बाई और बेनों कॉंग्रेस आर्जेडी और इंडी गड़बंदन को बेच बार बार खारिज कर चुका है नकार चुका है इनके पास नभीजन है इनके पास सिरफ और सिरफ कन्फ्यूजन है इनके पास होसला का नाम और निशान नहीं इनके पास हतासा ही भरी पड़ी है इनके पास नीती नहीं है निल्ले लिने की छमता नहीं है इसरब नकारापण लेकर के जी रहे हैं दसकों तक इनकी पूरी राज़िती दरों और डराओं के मंतर पर चली है लेकिन मोदी ने इनका ये जो डर का गुबारा है ना उस गुबारे को इपोड़ दिया है और हालत तो ये है कि मोदी उनके डर को भी डराता है साथियों ये इंडी गड़ बंदन वाले देश को डराते थे देश को ऐसा डराते थे और सत्तर साल से डराते थे क्या कहते थे आयो दिया में अगर राम मंदिर बना तो देश में बबाल हो जाएगा खुन की नदिया बहेगी आज राम लला ब्रव्य मंदिर में फिराजमान है कोई बबाल हुआ क्या कोई खुन की नदिया बही क्या ये डराने का जुटा खेल चलता था ये नहीं चलता था ये लोग डराते थे सतर स्वाल से डराते थे ये कहते थे कि जम्मू कश्मीर से 370 अगर हटा तो ये पाकिस्तान में चले जाएंगे अगर 370 हटा तो आग लग जाएगी अगर 370 हटा तो देश में बम धरा के होंगे भाती भाती की धमकिया वा डर पैदा करना मोधी इनकी न धमकियों से डरा है न कभी रुका है दारा 370 हटा कि ने हटा दारा 370 की दिवार गई कि नहीं गई कश्मीर और हिंदुस्तान के बीच की ये दिवार को तोड़ा के नहीं तोड़ा सीना तान के तोड़ा के नहीं तोड़ा मुझे बताएं कहीं आग लगी क्या कोई पाकिस्तान भाग गया क्या देश में भम दभा के हुए क्या डराते थे साथियों ये डर्पो कॉंग्रेश और ये डर्पो कारजेडी वाले अभी क्या कह रहे हैं पाकिस्तान के पास पनमान उपम है दरो दरा रहे हैं खुद में मसाला खाली हो गया तो उदर का मसाला दिखाते हैं इसलिए पाकिस्तान के आतंकी जब चाहे भारत पर हमला करके चले जाते थी ये डर्पो को ये कारण मोदी इनकी तरह डरता नहीं है मोदी ने सेना को कहा जाओ गर में गुश करके मारो आज पाकिस्तान कुछ करने से पहले सौ बार सोथता है इसी कॉंग्रेस के राज में आरजेडी के राज में ये नक्सलियों ने सब को डरा करके रखा था मोदी डरता नहीं आज नक्सलियों के सभाई पूर्जोस चल रही है साथियों यही इंडी वाले एक और समकी देटे थे ये कहते थे कि बड़े प्रस्टाचारियों पर हाथ डालो तो मोदी की कुर्शी हिला देंगे मोदी डरता नहीं है जिसने चोरी किया है जिसने गरीब को लूता है और कितना ही बड़ा सहनसा क्यों न हो कितना ही बड़ा सहजादा क्यों न हो कितना ही बड़ा अपने आपको तिसमार का क्यों न मानता हो उसको जेल जाना पड़ेगा जेल में जीना पड़ेगा जेल की रोटिस चबा करके उसकी जिन्दगी फूरी होने वाली है मुझे बताओ भाई अगर कोई लूट करता है आपके हक का चिल लेता है तो छोटे लोगों को तो जेल में बंद करने के लिए कोई चिल लाता नहीं है बड़े जाने चाहिए कि छोटे जाने चाहिए आप मुझे कहेंगे वो मैं करूंगा गुना किया है तो छोटा अदमी जेल जाना चाहिए कि सबसे बड़ा है वो जाना चाहिए बड़ा हो जेल जाना चाहिए तो मैं बड़ों को भेजना हूँ तो अच्छा कर रहा हूँ ना सही कर रहा हूँ ना और मैं आज बिहार के लोगों को एक और गारंटी दे रहा हूँ जिनों ने बिहार के गरीबों को लूट कर नोकरी के बदले जमिन लिखवाई है कान खोल के सुन लो उनका भी जेल जाने का काउंट डाउन शुरू हो चुका है ये जैसे ही ये हेलिकॉप्टर में चक्कर मारने का समय उनका पुरा होगा जेल का रास्ता पैब हो जाएगा बिहार को लूटने वालों को एंडिये सरकार छोड़ेगी नहीं और ये एंडिये की गारंटी है मोदी की भी गारंटी है भाई और भेनों ये इंडि गड़बंदन वाले अपने राजनितिक स्वार्थ के लिए कुछ भी कर सकते हैं ये लोग बिहार और बिहारियों के अफमान के खिलाब आवाज तक उठाते नहीं हैं कॉंग्रेस के पंजाब के नेता ने बिहार से वहां काम करने गए वहां मेहनत करके इमानदारी से जीवन जीने वाले हमारे बिहारी मद्दूर भाई बेहनों का गोर अपनान किया बद्दे शब्दों में अपनान किया कहां अब हम उन्हें बिहारियों को पंजाब में गर नहीं देंगे गुशने नहीं देंगे कॉंग्रेस के मिनिस्टर ने का है कॉंग्रेस के शाही परिवार ने इसके विशे में मुँपे ताला लगा दिया है क्या कभी कॉंग्रेस के शाही परिवार ने बिहारियों के इतने बड़े अपमान के लिए बिहार से माफी मांगी क्या बिहाडियों से मापी मांगी क्या और ये इनको लालतैं लेकर के मुज्रा करने वाली, जह जमाप है ये भी बिहारियों का अप्मान हो रहा है और कौंग्रेस के चरण चुमरे कौंग्रेस के खिलाब एक शबत भूलने को त्यार रही है कॉंग्रेस का जवाब बांगने को त्यार नहीं है आर जेडी में हिम्मत नहीं कि बिहारियों के अपमान पर वो कॉंग्रेस को एक शब्द भी बोल पाए साथियों इंडी गटबंदन के एक साथि डीम के के नेता ने बिहारियों के लिए बद्दी बद्दी गालियां बोली तेलंग नाम है कॉंग्रेस के मुक्य मंत्री ने बिहारियों को बला बुरा कहा पस्चिम मंगार की मुक्य मंत्री आए दिन बिहारियों को गालिया देती है लेकिन आर जेडी और कॉंग्रेस के नेताओं ने उनके मूँ से इन लोगों को उनके खिलाब एक शब्द बोलने की हिम्मत नहीं है इन लोगों को आथ के स्वाविमान की चिंता नहीं है इनको बिहार के गवरों की चिंता नहीं है इनको बिहार के होनहार नवजवानों के प्रतिष्ठा की चिंता नहीं है इनको सिर्फ और सिरफ अपने वोट बेंग की चिंता है उनको सिरफ आपके वोट चिनना है उसके लिए भाती भाती की भाशा का उप्योग करते हैं इनके लिए बिहारियों का सम्मान कोई माइने नहीं रखता साथियों मैं हमारे जो फर्स टाइम वोटर है जो पहली बार वोट करने के लिए जाने वाले हैं उनको जरा जंगल राज पार्ट टू से साथदान करना चाहता हूँ यह जो फर्स टाइम वोटर है ना उनका जन्म होने के बाद उनको जंगल राज कितना भेंग करता वो देखने का अवसर नहीं मिला क्योंकि यहाँ एंडिये वाले काम करना चुरू किये लेकि जो जंगल राज वालों ने जाओ जो मुसीबते खड़ी कर दी थी यह जरा फर्स टाइम वोटरों को पता होना चाहिए वो समय था शाम होने के बाद बाहर निकलना मुश्किल था बाहर से कोई रात में ट्रेन से उतरता था तो स्टेशन से बाहर नहीं निकलता था रात पर स्टेशन पर पड़ा रहता था सुबे उजाला होने के बाद फिर अपने गाउं की तरब निकलता था अपहरान दकैती हत्या ये बिहार का दुर्भाग्य बन गया था नितिजी के नेत्रुत्व में एंडिये सरकार बिहार को जंगल राज से बाहर लेकर आई है वो गुंडे वो डकेत वो लुटे रे अभी छिपे हुए हैं चुप होकर के बैटे हुए हैं मोके की तलास में अगर गलती से भी ये इंडी वाले जराबी मजबूत होते दिखेगे भी तो फिर उनका दाना पानी मिलेगा और ये मिल करके फिर से आपका भविश्य तबाह कर देंगे नव जबानों आपकी जिन्द की तबाह कर देंगे और फिर कभी भी आप उफर करके बाहर नहीं आ पाएंगे बाहिज और बहनों ये हमारा बिहार सामाजिक न्याय की प्रनेता भूमी है और मुझे गर्व है कि अगर किसी ने सामाजिक न्याय की रख्षा की है तो वो बीजेपी और एंडिये ने की है बीते दस सान में देश ने एंडिये को दो बार प्रचंड जनादेश दिया हमने पहली टम में एक दलीत के बेटे को जो कभी बिहार के गवर्णर हुआ करते थे उनको देश का राष्टपती बनाया दलीत को देश का राष्टपती बनाया जब हमें 2019 में दूसरी बार अवसर मिला तो हमारे देश की एक आदिवासी बेटी को देश का राष्टपती बनाया देश के सर्वोच्च समयधानिक पत पर सुसोपित किया राष्टपती पत का गवर्णर काम उन्होंने शुरू किया हमने पिछड़ा आयोग को समयधानिक दरजा दिया कॉंगरेट ने तीन तीन दसक तर पिछड़ों की इस मांग को ठुकराया था लेकिन मैं आपी के बीच पैदा हुआ हूँ अती पिछड़ों को कैसी जिन्दगी जीनी पड़ी है वो मैंने भोगी है और इसलिए मैंने आते ही आयोग बना दिया पहले केंद्रिय विद्याले नवदय विद्याले और सैनिक स्कुलों में OBC आरक्षन नहीं था ये मोदी ने आकर के उसमें भी हमारे बच्चों के लिए मैंने आरक्षन पक्ता किया मेडिकल की पड़ाई में भी केंद्रिय कोटे में पहली बार OBC आरक्षन हमने लागू किया ये हमारा ट्रेक रकॉर्ड है साथ को इसकी विफ्रीत आज इंडी गड़ बंदन वाले SC, ST, OBC अती पिछडे उनका सबका आरक्षन चीन किये की एक बहुत बड़ी साजी स्रच रहे हैं मैं देश को अवगत करना चाहता हूँ ये मेरा कर्टब या मनता है कि देश को मैं जानकरी दूँ इंडी गड़ बंदन ने हजारों सेक्षनिक संस्तानों में SC, ST, OBC अती पिछडे को मिलने वाला आरक्षान बंद कर दिया और वो सारा का सारा अब मुसल्मानों के लिए रिजर्व कर दिया है ये जो किया है वो मैं बताता हूँ एक ही जटके में बलीतों, पिछडों, अती पिछडों उनका आरक्षन खट पर कर दिया इन्होंने सम्विधान को ताक पर रखकर मुसलिम जातियों को रातो रात ओबीसी बना दिया ओबीसी के हक का अरक्षन दे दिया अभी आपने दो दिन पहले कलकत्ता हाई कोड का जज्जमेंट देखा होगा कलकत्ता हाई कोड ने ऐसी डांट लगाई है क्योंकि वहाँ सतत्तर मुसलिम जातियों को रातों रात OBC बनाकर OBC का हग उनको दे दिया था भाजिये भेनो हाई कॉट ने ऐसी थपड मारी है उनको ठिकाने लगा दिया है ये ऐसे आपके साथ दोखा बाजी करने वाले लोग है ये समिधान के पीट पे छुड़ा बौकने वाले लोग है लेकिन इन से भी इनकी साजी से कम नहीं हो रही है साथ योँ इंडी वाले चाहते हैं कि बार बार मुस्लिम आरक्षन का इस मामला कॉट में न फसे कॉट हर बार रिजेक न करे तब उपाई क्या तो इंडी गटबंदन वालों ने पक्का कर लिया है कि अगर वो दिल्ली पहुँचेंगे तो पहला काम कि ये सम्विधान को बदल देंगे सम्विधान को बदल करके S.C.S.T.O.B.C. का आरक्षन वो मुसल्मानों को देने का सम्विधान में बदलाव करेंगे ताकि कॉट उनको परिशान न करे ये खेल खेल रहे हैं भाईयों बैनो मैंने ठीके एक महिने पहले इन्नी वालों को चैलेंग किया था देश के हर राज्य मैं चाकर के बोला हूँ मैंने उनको इतना ही कहा कि आगा आप चुनाओं में आये हो जनता जनारदनी देश के मालिक है जनता जनारदन को लिख करके दो कि हम सब्धा में आएंगे तो हम संविधान में परिबरतन नहीं करेंगे हम सब्धा में आएंगे तो S.C.S.T.O.B. से का आरक्षन चीन नहीं लेंगे हम सत्ता में आएंगे तो दर्म के आधार पर आरक्षन नहीं करेंगे हम मुसल्मानों को यहां से चिन कर उनको नहीं देंगे लिख करके दोड़ मैंने का एक मैंना हुआ एक मैंना लिखने की बात चोलो बोलने की हिम्मत नहीं है उनकी इसका मतलब पेट में पाप है बिहार में मेरा यादव परिवार है बिहार में मेरा कुर्मी परिवार है बिहार में मेरा कुछ वाहां परिवार है बिहार में मेरा कलवार परिवार है बिहार में मेरा तेली परिवार है मेरा सूरी परिवार है मेरा कानू परिवार है मेरा निशाद परिवार है मेरा पासवान परिवार है मेरा रविदास परिवार है मेरा मुसहर परिवार है ऐसी हर जाती के सबसे बड़े दुस्पर अगर कोई है तो यार जेडी कॉंग्रेस वाले है ये मुखोटा सामाजिक न्यायका लगाते हैं लेकिन तुष्टी करन करते हैं वोट बैंक की राजनिती के गुलाम हो चुके हैं और वोट बैंक वाले जैसे नचाएं ये नाचते रहते हैं और चौबिस के चुनाओं में मोदी ने उनको बे नकाब कर दिया है उनका मुखोटा मैंने निचे उतार दिया है साथियों मोदी इनकी साजिसों का भी परदाफास करेगा और विकास के लिए भी उतनी ही मेहनत करेगा आने वाले पांच साल बिहार के विकास के लिए अभुद्पुर्वा रहने वाले हैं यह जो नेडिकेटर फ्रेट कोरिडोर यहां से गुजर रहा है यहां फोर लेंड शिक्स लेंड के हाइवे बन रहे हैं इनसे कंस्ट्रक्शन से जुड़े हर सेक्टर में अब रोजगार बड़े आने वाले समय में हाँ लोजिस्टिक सेक्टर के लिए बंदारन से जुड़े सेक्टर के लिए बहुत सम्भावना है रोतास हो कैमूर हो और अंगाबाद हो इस पूरे खेतर में कुछी आदारित उद्जोगों और दूसरे उद्जोगों के लिए ने अवसर बनेंगे साथ यो एक छेत्र तो धान का कटोरा है यहाँ आलू जैसी सब्जिया पैदा होती है मोदी सरकार अनाज बंदारन में भी सहकारिता को बढ़ावा दे रही है इसके तहर दुनिया के सबसे बड़ी बंदारन योजना पर काम सुरू हो चुका है आने वाले पांच साल में सब्जियों के लिए कोल्ड स्टोरिज करस्टर भी हम बनाने जा रहे हैं साथ यो यहाँ इतनी बड़ी संख्या में मेरी माता ये बहने आई हुई है उनका जीवन आसान बनाना गरीब के इस बेटे का संक्प है इसलिए मोदी ने मुप्त नाज और मुप्त इलाज एक गारंटी दी है अब तो मोदी माता और बहनों को और भी गारंटी दे रहा है पहली गारंटी आने वाले सानों में तीन करोर बहनों को हम लगपती दीदी बनाएंगे आने वाले दिनों में हर परिवार में जो भुजूर्ग है सत्तर साल से उपर है अगर वो बिमार है इलाज की जरुत है तो उनके बेटे बेटी को इलाज का खर्चा नहीं करना पड़ेगा ये दिल्ली में आपका बेटा इसका खर्चा करेगा और एक काम मैं आपके लिए करना चाहता हूँ मैं आपका बिजली का बिल जीदो करना चाहता हूँ और इसलिए हमने पी एम सुर्यगर मुप्त बिजली योधना बनाई है और मुप्त अगर बिजली योधना में आप अपने लिए तो मुप्त में बिजली क्यों करेंगे जादा बिजली आप बेच सकेंगे और इसके लिए सरकार 16 पैनल लगाने के लिए 75,000 रुपिय तक की आर्थिक मदद हर परिवार को करेगा 75,000 रुपिया और जैसे आपको मोदी सरकार में पक्का घर, सौचाले, नल से जल, सस्ता सिलिंडर मिला वैसे ही मोदी अपनी हर गारंटी पूरी करेगा मैंने गैस का सिलिंडर देने की गारंटी पूरी की कि ना की जड़ा जोर से बताइए न मैंने गैस का सिलिंडर देने की गारंटी पूरी करी कि ना की करी ना तो इस बार मुझे गैस के सिलिंडर पर वोट भी चाहिए भाज़ार बहनो ये MP बनाने का नहीं ये पीम बनाने का चुनाव है ये देश में एक मजबूर सरकार बनाने का चुनाव है इसलिए आप जब कारा कार से मेरे साथी उपेंदर कुस्वाजी को वोट डालेंगे तो वोट सीधा मुझे मिलेगा शासा राम से शीवेश राम जी को दिया वोट सीधा मोधी को मिलेगा आरा में आरके सिंग को मिल दिया वोट सीधा मोधी को मिलेगा आप गर कर जाकर मेरी ये बात पहुचाएगा और एक काम करियेगा करेंगे ज़रा जोर से बताईए करेंगे आप जाकर के हर गर में बताना कि वो मेरे खाती है मेरे देश के खाते विख्षित भारत बनाने के लिए आपके गाउं में जो भी देवस्तान हो आपके गाउं में जो भी तिर्थस्तान हो वहाँ जाकर के मेरी तरफ से परमात्मा के आगे मत्था टेकना करेंगे मेरी तरफ से परमात्मा को बत्ता ठेकेंगे अपने गाउं में और मेरी तरफ से परमात्मा को मांगना कि विक्सित भारत बनाने के लिए परमात्मा हमें आशिरवाद दे